आपको यह जो लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, समस्त पार्टी कार्यकर्ताओं को सूचित किया जाता है कि प्रशासन एवं पुलिस से संबंधित किसी कार्य के लिए अपने क्षेत्रीय सांसद, विधायक से संपर्क करें, क्योंकि संगठन वर्तमान प्रशासन एवं पुलिस से किसी भी प्रकार की समस्या का निवारण कराने में सक्षम नहीं है। बताया जा रहा है कि यह बेचारी एक राजनीतिक पार्टी के जिला अध्यक्ष की पीड़ा है। अब आप सोच रहे होंगे कि विपक्षी पार्टी के नेताओं की कौन सुनता है और आज तक किस सरकार में विपक्षी नेताओं की सुनी गई। मगर रुकिए, कहानी तो यहीं से शुरू हो रही है। अब आप इस नोटिस का पूरा हिस्सा देखिए। इस नोटिस में सबसे ऊपर लिखा है भारतीय जनता पार्टी जनपद bahraich और सबसे नीचे लिखा है जिला अध्यक्ष bahraich. इस नोटिस के सामने आने के बाद bahraich से लेकर लखनऊ तक bjp संगठन में खलबली मच गई है और कई तरह के कयास लगाने शुरू हो गए हैं। वहीं विपक्षी पार्टियों का यह कहना है कि पहले तो सरकार विपक्षी पार्टियों की नहीं सुनती थी, अब तो सरकार और प्रशासन खुद अपने लोगों की भी नहीं सुन रहे। इस नोटिस के सोशल मीडिया में आने के बाद जब bjp की भारी किरकिरी हो गई, तब कहीं अचानक सोए हुए जिला अध्यक्ष उठकर सामने आए और कहा कि यह नोटिस ही फेक है, हमें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। मगर bahraich की राजनीति को करीब से जानने वाले राजनीतिक विशेषज्ञों का कहना है कि नोटिस तो ठीक लिखा गया है, मगर आत्मग्लानि की वजह से स्वीकार नहीं किया जा रहा होगा। फिलहाल मामला चाहे जो हो, पुलिस इस नोटिस की जांच करने में जुटी हुई है, मगर वह पकड़े किसे, इस पर भी बड़ा सवाल है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.